गुड बॉर्निंग मेरे पैरे दोस्तों कैसे हो आप सब आसा करती हैं कि आप सब बहुत अच्छे होगी तो आपकी दुमाओं को जैसे हम भी बहुत अच्छे हैं फ्रेंट तो पुजा कर लिया है अप लोग भी दर्शन कर लीजिए भगवान जी का और बिना नहाय अर्थब से पुजा कर किते आई हूँ मुझे ऐसा लगता है कि इसलिए हमें हर जगे कभी भी मुझे किसी भी चीज में रुकाउट नहीं होती है कुछ भी हो मैंने भगवान को महसूस किया है कि कुछ भी हो मेरे मुस्किल घड़ी में हमेशा मेरे साथ हैते हैं इसलिए मैं भगवान पर किसी अगले इंसाम से अगर अपना दुख तकलीफ आपको होगे ना तो वो सलूशन नहीं बताएगा आपको बसुर लेगा जब समय आने के बाद आपको सुना भी देगा कि ऐसा ऐसा लेगा बहगवान के सामने कुछ भी हो या सिर्फ भगवान के सामने ही रोग यार सब्स की परिशानी नह 반 crunchy नहीं सिब्भवान के सामने हैं अगर आप अपनी अपनी सारी तकलिकर करोगे ना भगवान आपकी सुनेंगे आपको सही रास्ता भी दिखा देंगे बतायेंगे नहीं आकरaysव में एसा रास्ता बना देते हैं कि है आप समझ जाओंगे मिन ही इस को हमें बताया है तो दूसरे को या तीसरे परशन को अगर आप जाके सुनाओगे ना तो कल को वो सुनने को तो सुन लेगा लिगी फिवराद में मजा मजा लेगा और फिर उसके बाद जा करके समय आने के वाद आपको बोल भी देगा कि तुमने तो ऐसा कहा था तुमारे साथ ऐसा हुआ था अज तुम बोलने वाली हुई हो तुम बोलती हो बोल सकती हो तुम भी कहने वाली हुई हो तो इसलिए किसी से कुछ नहीं को हो भी है आच्छा जमाना ऐसा है मैं तो भगवान को बहुत मानती हु, तुम भी मारती हूं की मानती हूं, दिल से प्यार करती हूं, तू देखे, इस चोटे से बच्चे का भाव देखिए, कि इसको भगवान से प्यार है। तो बोलो हरी ओम तो ठीगे फ्रेंट तो इसलिए मैं तभी खराब हूँ या नहीं हूँ बहुत ऐसे critical situation होते हैं कि तभी मैं पूजा नहीं कर पाती हूँ बट मैं continue पूजा करना कोसिस करती हूँ कि मैं पूजा करूँ बगवान का और भगवान में अपना जो है मन लगाऊं तो इसलिए ये जादा हो गया तेन मिनट हो गया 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 देते पे तो मैं अभी मिलती हूँ आप लोगों से गुजदेर के बाद मने रही है वार साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने कि और तो पले शब्सक्राइब करें मुझे सपोर्ट करें आपकी सपोर्ट के आपके प्यार की मुझे बहुत ज़्यादा जरूरत इफ दोस्तों तो फ्रेंड मैं यहां पे नासा करने के लिए लाइए उलेया चिक्यी रोडी बजड़ी का जो है ढूंडा और लईया का ढूंडा और अनी यहाँ पर खा रही है क्या खा रही हो नहीं कचोड़ी खा रही है आलू की कचोड़ी रात को मैं बनाई थी फ्रेंड ना सब्जी आलू की पर अच्छी थी पहले खाना कहो याँ अभी तुम खाई तीना बेटा इसको खाना कहा लू पेहले तो वही कचवड़ी बची थी तो आनी को आलू की कचवड़ी या लालू का पराठा ये सब पसंद है तो मैंने उनको यही दे दिया अमके रनास्ता कर लो तो कर रही है और हम खा रहे हैं लेए क्योंकि अभी जो है कल ही तो देवहार था लेए का तो मैं इस दो दिन तक लईया चलेगा तो कर लेए खा लेते हैं और चाय पी लेते हैं फिर मिलते हैं आप लोगों से तो फ्रेंट साम हो गई है और मैं आ गई हूँ अपने कीचन में तो मैं यहाँ पर भून रही हूँ जो है शौप और सुखी हुए धनिये को क्योंकि मैं इसको धुभून करके मेकसी में पीस हूँगी धनिया पौडर बनाऊंगी यह देखें सौप में थोड़ा सा रख बचा ली हूँ खड़ा तड़का लगाने के लिए और यहाँ पर जह किराने से सारा सामान आया है तो फ्रेंड साम हो गई है और मैं शाम का खाना बनाने आ गई हूँ अपनी किचन में तो आज मैंने बनाया है मशूर की दाल को बना करके फिर उसमें अच्छा से नम प्याज मिज़ा टमाटर और लेसुन को कुट करके बढ़िया सच्छे से प्राइ की हूँ और दिखाती हूं मैं आप लोगों को और यहां पर मेरा चावल भी बन रहा है यह देखिए फिरेंड इसमें थोड़ा सा गरब मसाला भी डाल ली हूँ और यह एकदम टेश्ट इसका छोले जैसा आता है यह देखिए इसके खुजबू जैसा यह बनता भी है जैसे छोले में आप बाइल कर लो मटर को फिर उसके बाद मसाला से भून करके फिर उसमें मटर को डालो तो इस तरीके से इसको चावल से खाने में बहुत अच्छा लगता है और साथ में बनाऊंगे रोटी तो ठीक है फ्रेंड बने दिये हमारे साथ अब मेरा सीटी भी आ जाएगा कोकर का आटा में ने गुझ दिया है तो रोटी गरम अगरम बनाएंगे तो सब लोग खाएंगे अभी नहीं बनाएंगे तो बड़ टाइंगे अभी बिजड़ा है और साथ आट में रोटी बनाऊंगे तब चावल मेरा ना गरम ही रहता है क्योंकि मैं जब सुटी आज आती है तो मैं बंद कर देती हूं और गैस में छोड़ देती हूं कुकर खोलती ही नहीं हूं तो गरम रहता है मेरा चावल अगो से सब्सक्राइब करिए प्लीज मेरे चैनल को तो फ्रेंड इतनी तगड़ी वाली ठंड है कि हम मा बैटी दोनों लोग रजाई में घुसके बैठे हुए हैं और अभी मैं खाना करके आई हूं रोटी अभी बनानी है रजाई में घुस गई हूं और अनी को थोड़ी देर पढ़ाई कराई हूं क्योंकि ऑनलाइ हूं इनको तो मैंने सुझाग थोड़ा था आप लोगों को अपड़ी दे दें और ठड़ी बहुत ज्यादा है दोस्तों आपके सिटी में है कि नहीं है हिमत बिल्कुल भी नहीं पड़ा राइक मैं उटूं अभी खाना भी देना है चले दो ठोड़ी बनाएं के लिए तब साथ मैं सोच रही हूं आदे गंटे और रुख जाओ अनी आदे गंटे बात कहाना यार अभी खाओगी हाँ आपा ये बाबा मताः बलते हैं कि बस गाने के फीरां में घूमती रहती है दिन बर ये वो काना है वो काना है तो आपने अछर जाई है यह नहीं के और पापाउड जोती है आजकर अपने टी आद मश्तु है क्योंकि मैं भारी वाली रजाई ओड़ती हूं दोस्तों और ये लोगों हलके वाले ये कंबल ओड़ते हैं क्योंकि लोग भारी रजाई पसंद नहीं दब जाते हैं उसी में तो इसलिए मैं भारी वाली रजाई ओड़ती हूं और मुझे अलग रजाई ओड़के मुझे सब्सक्राइब कर दोस्तों जो है सेंपू करके कल मकर शंक्रांती था तो अनी को मैंने सेंपू करके ने यह था था आज लगाएंगे हम तेल कैसे फॉंधी बोखत लग रहिए चले ठीक फॉंधा पूंधी बहुंधा थेपक एना ब्यागा बूख यह थो तो ठीक फ्रेंड आपizar हम कर कि अपने वीडियो का एंड तो कर दीजिए कि मेर चैनल को सब्सक्राइब लाइक सेर कमेंट पे लाइक अंदमाना बिल्कुल मत बूलेंगा था कि में कोई पी वेडियो डान को सब्सक्राइब नोटिफिकेस ना को तुरह में जाए जाए बाबा टेकर कोटना है नहीं नहीं कि अजाब!